असलामलेकुम, वेलकम टू कोड़ विद नकवी, आज की इस वीडियो में हम लग पढ़ने वाले हैं, रेल्स के अंदर स्कोप कैसे यूज कर सकते हैं, बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है, बीगिनर्स के लिए, और जो लोग अभी रेल्स में कोडिंग वगारा स्टार्ट कर को आएक करना के क्योरी को बार बार रुपीट करना है, यह इस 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 इस्टोनेंट साज इनकी एज अठारां साल से बड़ी है, अचा अब यह क्योरी जो है मैंने अपने कंट्रोलर में यह कहीं जगा पर यूज करनी है, तो इस क्योरी को मैं कैसे हैंडल करूँ तो उसके कि हमें एक रेल्स एक मैथट जेता है वह स्कोप का बहुत ही इजी है कोई इतना मुश्किल नहीं आपने बहुत नाम सुनो गया यह स्कॉप डिफाइन कर लो स्कॉप अब स्कॉप डिफाइन कैसे करते हैं अच्छा मेरे पास एक यह मैथट बना हुआ है अप्रूव नौड अपड़ेट स्टेटस का अच्छा वरहल अभी मैं यह मैं अपको कुछ मैं स्कॉप की रहा हुँगा तक यह वीडियो में सिर्फ स्कॉप को कावर करें अच्छा स्कॉप होता क्या है स्कॉप का वर लाइक मैं जा रहा हुँ अभी मेरे पास ना मैं अगर रेल्स कॉनसॉल खोल के दिखा हूँ मैं मौसली कोशिश करता हूँ कि टर्मिनल पर ही हम स यहां पर कुछ गलत हो गया तो रेल सी को चोटी सी चीज पर भी आरण रहा है तो रहल रेल सी मैंने किया अब रेल सी करके मैं अब मुझे यहां पर मेरे पास एक क्वेस्टन का टेबल है ठीक है? Q. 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 All First करता हूँ तो मेरे पास यह QT तो मेरे पास यह QT अब जिसमें क्या क्या पढ़ा हुआ है? जिसमें QT ID पढ़ा हुआ है और उसके अंदर पैराग्राफ HTML सेव करवाई विया Technology ID और Status True तो मुझे एक QD यूज करनी है तो मेरे पास अभी साथ QT इसमें मेरे डाटाबेस में अच्छा अब इन सब में स्टेटस पढ़े हुआ है स्टेटस का कोलम जिसमें अभी अमने डिस्कुस ही है यहां पे के एक QT स्टेटस का है अच्छा मुझे वो स्टेटस चाहिए इनका स्टेटस जो है वहकर ढें स्टेटस ट्रू है तो मैं यहां पे एक Scope क्रीएट कर लता हूं Scope क्रीएट करना बहुत यह असान है उभी स्ट्छान सन्सीन सिंटेख्स यहां पे जैरा स्ट्रूस का-इस्टेटस अगई अधर सब्सेरे पहले तो यहां बिल्कितना स्टेटस ट्रू तो मुझे वो कॉसें चाहिए अच्छा जब मैं अप्रूव क्वेस्टन को कॉल करूंगा ना तो यह कंडिशन लगा कर मुझे रिजर्ट जो है ना रिटर्न करें तो मुझे बार बार लिखने को परें कि जो इसाठक जो मुझे बार लिखने को जो है है और बार को बार लॉकने को और क्लिकतक रूप सिर्टस दोट अपू濁डू अप्रूवा को स्या है घए ना प्रूंड चाहिए अंडजी मेसर्ट का नाम कि दो रिखता है अच्छा एक और चीज आपने करने के आपने इसे रिलोड करना बहुत ही असान, रिलोड करना है और बैंक सैन डालना है, तो यह आपका रिलोड हो जाएगा, फिर आपने चेक करना है, तो approve question अमिल चुकी है, और approve question.count काउंट करता हूं, तो यह 5 है, ठीक है मेरे पास question.all मैं अगर करके दिखाता हूं तो वह साथ है लेकिन APPROVED QUESTION पाँच है तो मुझे अब इसने क्या किया कि इसने वह QUESTION देखें धरा क्यूरी का चलिए SELECT QUESTION FROM QUESTION QUESTION STATUS EQUAL TO TRUE तो उसने मुझे वह QUESTION ला कर दिए जिनका STATUS क्या था TRUE था अब यह जो है ना APPROVED QUESTION वाला अगर मैं यहाँ पे इंडेक्स का मैथड बनाता हूं और यहाँ लिखता हूं एड कोस्टें तो एड कोस्टें इकोल टू कोस्टें क्योंकर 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 क्योंक अच्छा फिल्हाल एक और चीज में आपको यहां पर बता दूँ हमारे पस ने क्लास मेथड़्स भी होते हैं आपने देखा कि कुछ लोग क्लास मोडल मेथड़्स बनाते हैं यहीं पर और कुछ लोग स्कॉप बनाते हैं अब एक कंफूजिन यह जाती है कि यहार स्कॉप कहां पर बनाएं और क्लास मेथड़्स बनाएं तो यहार इसका सिंपल सा जो मैं अनसर करता हूं कि यहार अगर आपकी क्यूरी जो छोटी है ना जिसना मेरी स्टेटस टू है यहार इतना ज्यादा बड़ी क्यूरी नहीं मैं कोई डाटा अग्जिस्ट नहीं कर रहा तो फिर वहां पर एक्सेप्शन वेरा क्रियेट कर रहा हुता है जबके स्कॉप को हम बड़ी जी हैंडल कर सकते हैं तो कुछ इस तरह की चीज़े है लेकिन शोट में अनसर है कि अगर आपकी क्यूरी चोटी है तो आप स्कॉप आपने कुमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है वीडियो को लाइक करना है दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करना है मिलते हैं नेक्स वीडियो में साथ अपना बहुत सारा क्या लगएगा अलाहाफिज